अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बल्ले बास तैयार आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शॉट है ये बहुती अच्छा शॉट और गेंद सीधा सीमा रेखा के बार चौका मिलेगा यहाँ पे कड़क टाइमिंग के साथ गेंद को पहुचाया है बांडरी के पार किसी फील्डर को मौका नहीं वहाँ पर और गेंद सीधा सीमा रेखा के बार आसानी से खेला एक रन के लिए खराब फील्डिंग ना परवाई हुई फील्डर से दमडार शॉट और यह चंका लाजवाब शॉट गेंद डाली स्लॉट में बल्लेबाद ने उसको पार्किया पार्किंग लॉट में अच्छे अंदाज में पिक्किया शॉट को और गेंद को पहुचा दिया स्टैंड में तेज कराणा शॉट चाहर रन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी और यह आउट कजब की फूर्ती दिखाई यह फील्डर ने यहां पर बहुत शांदार पकड़ा कैच काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोरा आए हाफ चांस को सफलता में कैसे तबदिल किया जाता है और यह मैक्सिमम गेंज आएगी बाउंडरी के ऊपर से चक्के के लिए वाँ यहां क्लीन बैट स्विंग देखने को मिला यहां बल्ले बास का पूरे छे रन मिलेंगे और यह छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा यह कैच बढ़िया शॉट और गेंज सी दी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई कराना प्रहार बल्ले बास का छे रन के लिए शानदार शॉट गेंज सी दी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई बल्ले से गेंज का जबरदस संपर्क और इसे छे में किया दबदीर गैप में केला है दो रन्स मिल सकते हैं मिल गई सफलता गेंज एक दम ठिकाने पे बल्ले का किनारा जरूर लगा पर गेंज सीधा स्टम्स पे लाइन बढ़िया लेंज जबरदस शानदार गेंबाजी फिल्ड के अनुसार ही गेंबाजी कर रहे है गजब क्या कैच बल्ले बाज है इसी फिल्डिंग देखकर बड़ी सफलता पूरी टीम उच्साइथ होगी इस विकेट के बाद मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम फिल्डर ने बहुत अच्छा जज़ किया कैच को मजा आता है इंको फिल्डिंग करता देख कमाल का ये शॉट मिलेगा चौका बढ़िया अर्चा तक खूब सुरज शॉट देखने मिले इस पारी में किसी फिल्डर को मौका नहीं वाँ पर और गेंज सीधा स्की मारेखा के बाहर करारा प्रहार बल्ले बास का छेर रन के लिए इस गेंज को भेजा है हवाई यात्रा पर और दर्शकों के बीच किया है डिपॉजिट गजब का छक्का मिलेंगे पूरे चार रन्स आत्म विश्वास और बढ़ेगा इस शॉट से अच्छी पकड़ बनाने में सफल रहे हैं बहुत ही घूपसूरती से खेला ये शॉट देज कराना शॉट चार रन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी गेंद लगी स्टम्स पर और बल्ले बाज को जाना पड़ेगा वापस पविलियन और ये इनका मशूर सेलिब्रेशन इनके इस अंदाज के तो दर्शक भी दिवाने हैं गेंद बाज को चाहिए था विकेट तो बैट्समेन को थमाया पविलियन का टिकेट ये रहना यारों ये इंतिहानों का दौर है गेंद बाज लाचार बल्ले बाज के खाते में पूरे चार ओ नजाकत भरा ये शॉट फास्ट आउट फील्ड चार रन मिलेंगे शानदार शॉट गेंद सीधी बाउंडी लाइन की तरह जाती हुई अपनी टीम को बल्ले बाज कनेक ने किर पाए बोल्ड पैविलियन की और लोटना पड़ेगा ना खुश मायूस नाराज निराश बल्ले बाज जाल बुना था गेंद बाज ने और आखिर कार उसमें फस गए बल्ले बाज पड़िया शॉट टाइमिंग इतनी अच्छी नहीं तीन रन मिल सकते हैं यहां पर इस खिलाडी के पास ताकत भी है और नजाकत भी चतुराई भरा चौका थग्रा शॉट बल्ले के एक दम पीच से निकली है गेंद रहे इतना असान नहीं है इस शॉट को एग्जिक्यूट करना वाह क्लीन बैक स्विंग देखने को मिला यहां बल्ले बास का पूरे छे रन मिलेंगे एक बहुत ही अच्छी पारी खेल रहे हैं बल्ले बास अपना अर्ध शतक पूरा किया पूरी ताकत जोंग दिये इस शॉट में बल्ले बास ने मिले पूरे छे रन वाह वाह बड़ी अच्छे रहे हैं मज़ा आता है इनको इस अंदाज में बल्ले बाजी करते हुए देखने में चार रन्ज मिलेंगे कीन खराब नहीं थी पर यह शॉट बहुत खास था पड़क है यह शॉट और गेंद गई है सीधा तारा मंडल में दोनों ही बल्ले बाज अपसेट हो चुके हैं क्रीज पर दोनों ने पिच को अच्छी तरफ समझ लिया है बोल्ड कमाल की जेंद बाजी डंडे भी घेर दिये बल्ले बाज के पविलिन के और जातुए बल्ले बाज बड़े हताश कहना होगा कि यहाँ पर शॉट सिलेक्शन बहतर हो सकता था सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं शांदार शॉट दिल खुश हो गया इस शॉट को देखकर शाप संपिंग की परदारा दोर्य आउट धेद बाज ने पांच बिकेट हॉल का बड़ा मुकाम हासिल किया है शांदार प्रोदर्शन पैविलियन की और लोटना पड़ेगा ना खुश मायूज नाराज निराश बल्ले बाज अच्छी रही है आसानी से खेला एक रन के लिए गेंद बाज की शांदार अपील लेकिन अमपायर प्रभावित नहीं अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बल्ले बाज तैयार पहली गेंद पे चलता किया बल्ले बाज को क्या शुरुआत दिलाई है गेंद बाज ने अपनी टीम को बड़ी सफलता पूरी टीम उच्छाइथ होगी इस विकेट के बाद बहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ खराब शॉट बल्ले बाज द्वारा और फील्डर के लिए आसान सा कैच बहतरीन शॉट लेंद को जल्दी से पड़ा और खूबसूरत चौका जड़ा कमाल का ये शॉट चौका मिलेगा महीं सीथी दरार उसमें से जड़ दिया चार और ये गेंद गई सीमा रिखा पार फील्डरों के पीज गैप ढूलने में काम्याप चार रन के लिए गेंद सीमा रिखा के बाहर खूब सूरत चौका गेंद बाजी दोनों के लिए कमाल का ये शॉट मिलेगा चौका लंबा शॉट खेलने का प्रयास और गेंद सीधा फील्डर के हाथों में मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम चतूर गेंद बाजी शायद पहली अनुमान लगाया था कि जबर्दश शॉट कोई नहीं रोख पाएगा इस गेंद को बाव भी जाने से भड़िया लेंग बल्ले का किनारा लगा और कैच दे बैठे पविलिन के और जात हुए बल्ले बाज बड़े हताश अच्छा जज किया ये कैच अमूमन आसान नहीं होता इन्हें पकड़ना दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ तो नहीं हाथों से फिसल गई गेंग खराब फिल्डिंग शांदार चौका गेंद बाजो को चौकाने वाला चौका बहुती शांदार प्लेसमें और चार रन मिलेंगे यहाँ पर बड़ी याड टाइमिंग आत्म विश्वास जरूर बढ़ेगा इस शॉट से चार रन्स हवा में दे मारा लंबा शॉट खेलने का प्रयास और गेंग सीधा फिल्डर के हाथों में पविलिन के और जाते हुए बल्लेबाद बड़े हताश खराब शॉट बल्लेबाद द्वारा और फिल्डर के लिए आसान सा कैच आसानी से दो रन मिल सकते हैं और आसानी से कैच लिया वहा मौजुद फिल्डर ने बड़ी सफलता पूरी टीम उच्साइथ होगी इस विकेट के बाद वहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ काफी ढीला शॉट है बिल्कुल टाइम नहीं कर पाए तेजी से पहले रन के लिए दौर लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते हैं काफी तेज ओड लगाई है पहले रन के लिए क्या दो रन मिलेंगे हाँ पर दमदार शॉट और ये छक्का छक्के छुडाने वाला छक्का ये इन सीधा बल्ले के बीच से निकली वाँ भूपसूरत चार रन चार चान लगाने वाले रन वाँ वाँ बढ़ी अच्छे राएं मज़ा आता है इनको इस अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए देखने में पूरी तरह नियंतरन में थे बल्लेबाज बहुत ही बढ़ी आशॉट गैप में गई ये गेंद और मिलेगा चौका वाँ इसे कहते हैं अद्गूत कैच कैच और मैच की श्रेणी में इससे जरूर शामिल करना चाहिए अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दौर आए ऐसी कैच इस ना सिर्फ आपको मैच इस जित्वात इंतिहानों का दौर है चोटी गेंद खोटी गेंद 24 कैरेट खरा शाट किनारा लगा और सीधा फिल्डर के हाथ में और ये इनका मशूर सेलिब्रेशन हाफ चांस को सफलता में कैसे तबदील किया जाता है इसका बढ़िया उधारन दिया इस खिलाडी ने खूप सूरत प्लेस में दीम के खाते में कुछ और रंस जुड़ेंगे उम्दा टाइमिंग थी इस शॉट में और निश्चित था कि ये गेन सीधा बाहर जाएगी एक बहुत ही अच्छी पारी खेल रहे हैं बल्लेबास अपना अर्ध शतक पूरा किया विश्वाज बड़ा शॉट था ये अच्छी बल्लेबाजी थोलो देखते हैं तंगड़ा शॉट कॉंफिडेंस से भरपूर आसानी से केला एक रन के लिए हलकी सी थी खता और नहीं खुला खाता वहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ पारी की आखरी गेम देखते हैं क्या होता है इस पर आसानी से दो रंग मिल सकते हैं यहाँ अंदार जीत बहुत बड़ी आंदाज से पहले एक सम्मान जनक लक्ष दिया और फिर उसको सक्सेस्फुली डिफेंड किया